ये हमारा आलू मटरों का पुलाव जो है वो तैयार हो गया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बनाने जा रहे हैं आलू मटरों का पुलाव, जिसके लिए मैंने पौनी प्याली ली है घी की। एक ब, एक बड़े वाला प्याज है, ये हम गोल्डन ब्राउन करेंगे। ये हमारा प्याज जो है ना वो ब्राउन हो गया। अब इसमें मैंने गरम मसाले की चीजें डालूँगी, काली मिर्च है, लौंग है, जीरा है, पत्ता है और दालचीनी है। ये लहसुन टमाटर, लहसुन टमाटर, हरी मिर्चें और अदरक जो है वो काट के मैंने डाला। ये मैंने इसमें दही डाला है, आधी प्याली तकरीबन दही की है। ये हमारा पुलाव आलू मटरों का ना बड़ा मजेदार बनने वाला है इंशाल्लाह। ये देखें, अब मैंने ये सारे मसालों के साथ दही को भूना है। अब मैं इसमें आलू और मटर डालूँगी। ये तकरीबन आधा किलो आलू है हमारे। ये एक प्याली मटरों की है। ये नमक डालूँगी मैं, तकरीबन तीन चमचे में डालूँगी, छोटे वाली है तीन चमची। ये दो चमची लाल मिर्चों की डालूँगी। ये धनिया पीसा हुआ है, दो चमचियां जाएँगी। तकरीबन चमची मैं छोटे वाली जो है वो यूज कर रही हूँ, उसके हिसाब से मैंने डाली है। ये इसको अच्छी तरह मैं पकाऊँगी। मैंने बस दही डाला है, इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं मैं डाला। अभी थोड़ा सा मैं इसके साथ दही के साथ भूनूँगी, उसके बाद मैंने इसमें पानी डालूँगी। ये देखें, दही ने, घी ने, मसालों ने हमारी और जो है ना वो घी छोड़ दिया। अब मैं इसमें पानी डालूँगी। ये तीन जो प्यालियां में मैंने पानी डाला है। अब मैं ढक्कन दे के इसको पकाऊँगी।
अब हम ढक्कन उठा के देखेंगे क्या पोजीशन है। ये हमारे आलू मटर जो है ना तकरीबन आधे जो है ना वो गल चुके हैं। अब हम इसमें चावल डालेंगे। ये एक किलो के करीब हमारे चावल हैं, एक किलो है। आपने देख लेना इसमें नमक अगर कम लगे तो आपने डाल देना, लेकिन मेरा तो मैंने देखा मेरा तो नमक पानी में ठीक है। या मैं ढक्कन दे दूंगी। ढक्कन उठा के आप देखते हैं क्या पोजीशन है चावलों की। ये हमारे चावल जो है ना वो तकरीबन तैयार हो गए हैं। ये हमारे चावल जो है ना अब मैं दम पे रखने लगी हूँ। इसमें ना जर्दा रंग मैं डालूंगी, ये जरा अच्छा हो जाएगा, इसमें लुक अच्छी आ जाएगी। अब मैं दम लगाने लगी हूँ। पाँच मिनट का दम मैंने लगा दिया। ये आप चावल देखते हैं, पाँच मिनट का दम लगाया था। अब हमारे चावल जो है रेडी हो गए। अब मैं डिश में निकालूंगी। ये हमारा आलू मटरों का पुलाव जो है वो तैयार हो गया है। इसके साथ ही मुझे इजाजत दें, दुआओं में रखें याद। अल्लाह हाफिज।